माइग्रेन अटैक से हैं परेशान तो इन चीज़ों का करें सेवन। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। Welcome back to my channel Homie Tips. सिरदर्द एक ऐसी समस्या है जिसे हम सभी ने कभी ना कभी एक्सपीरियंस किया है। आमतौर पर सिरदर्द कई तरह का होता है, इन्हीं में से एक है माइग्रेन। जिन लोगों को माइग्रेन अटैक होता है, उनके सिर के एक हिस्से में बहुत तेज़ दर्द होता है। यह दर्द इतना होता है कि इसे बर्दाश्त कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। माइग्रेन का दर्द हर वक्त नहीं होता, बल्कि कुछ चीज़ों से माइग्रेन अटैक ट्रिगर हो जाता है। ऐसे में व्यक्ति को यह सलाह दी जाती है कि वह अपने ट्रिगर को पहचान कर उससे बचने की कोशिश करे। इसके अलावा आपका लाइफस्टाइल व खान पान भी माइग्रेन को काफ़ी हद तक प्रभावित करता है। दरअसल ऐसे कई फूड्स होते हैं जिन्हें अगर डाइट में शामिल किया जाता है तो इससे बार बार होने वाले माइग्रेन अटैक व सर दर्द को मैनेज करने में काफ़ी हद तक मदद मिलती है। तो चलिए आज हम जानते हैं ऐसे कुछ फूड आइटम्स के बारे में जो बार बार होने वाले माइग्रेन अटैक को कम करने में काफ़ी मदद करेंगे। अगर आपको माइग्रेन की समस्या है तो आपको अपनी डाइट में मैग्नीशियम रिच फूड्स को शामिल करना चाहिए। दरअसल मैग्नीशियम न्यूरोट्रांसमीटर फंक्शन को रेगुलेट करने में काफ़ी मदद करता है, जिससे माइग्रेन अटैक को रोकने में मदद मिलती है। कोशिश करें कि आप अपनी डाइट में मैग्नीशियम रिच फूड जैसे कि हरी पत्तेदार सब्जियां, एवोकाडो, ट्यूना, नट्स, सीड्स, साबुत अनाज आदि को ज़रूर शामिल करें। Omega three fatty rich food लेने से भी माइग्रेन अटैक बार बार नहीं होते हैं। ऐसा इसलिए भी हो सकता है क्योंकि ओमेगा थ्री फैटी एसिड में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो ब्रेन से जुड़ी इन्फ्लेमेशन को कम करने में मदद कर सकते हैं। इसलिए आप कोशिश करें कि डाइट में सैल्मन, मैकरल जैसी फिशों को शामिल करें। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप अलसी के बीज, चिया सीड्स और अखरोट आदि को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। जब भी माइग्रेन अटैक की बात होती है तो उसमें पानी एक अहम भूमिका निभाता है। दरअसल डिहाइड्रेशन कई लोगों के लिए एक सामान्य माइग्रेन ट्रिगर है, इसलिए एक माइग्रेन पेशेंट को अपने खाने के साथ साथ वाटर इनटेक का भी पूरा ख्याल रखना चाहिए। कोशिश करें कि आप पूरा दिन खूब सारा पानी पीकर खुद को हाइड्रेट रखें। साथ ही साथ बहुत अधिक शराब और कैफीन के सेवन से बचें क्योंकि आपकी बॉडी को डिहाइड्रेट करते हैं। इससे आपको मतली या सिर दर्द जैसे लक्षण नज़र आ सकते हैं। रिसर्च से यह भी पता चला है कि high fat low carb diet लेने से भी माइग्रेन के कारण होने वाले सर दर्द को रोका जा सकता है। इस लिहाज से आप कीटो डाइट फॉलो कर सकते हैं। हालाँकि यह हर किसी के लिए नहीं है। अगर आप किसी तरह की खास डाइट को फॉलो करने का मन बना रहे हैं तो ऐसा करने से पहले आप हेल्थ केयर एक्सपर्ट से सलाह ज़रूर ले लें। I hope आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर ऐसा है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसे ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।